तो कांग्रेस पार्टी ने पूरे देश भर में एक नए प्रोग्राम की शुरुआत की है। ये प्रोग्राम है Call For Youth In Politics, यानी युवाओं को राजनीति में बढ़ चढ़कर आगे लाना है। ये कांग्रेस का एक नया उद्देश्य है। इस प्रोग्राम को पूरे देश भर में लॉन्च किया जा रहा है और उसी के साथ साथ आज सांबा जिला में भी इस प्रोग्राम की शुरुआत कांग्रेस पार्टी ने कर दी है। अब देखना यह है कि युवा कांग्रेस पार्टी के साथ किस तरह से जुड़ता है, लेकिन इस बात को भी मैं आपको क्लियर कर दूं कि कांग्रेस पार्टी कहीं ना कहीं अपना जनाधार खोती हुई भी नजर आ रही है। लेकिन किस तरह से कांग्रेस युवाओं को अपने साथ जोड़ पाएगी इस प्रोग्राम के माध्यम से, ये यूथ कांग्रेस के नेता हैं मेरे साथ उदय जी। उदय जी से जानने का प्रयास करते हैं। तो इस प्रोग्राम की जो शुरुआत आपने की है, ये पूरे देश भर में शुरू किया गया है और उसी के साथ साथ Jammu Kashmir यूटी में भी इसकी शुरुआत हो चुकी है। तो क्या इस प्रोग्राम का उद्देश्य है जिसको लेकर आप ये आगे बढ़ रहे हैं और युवाओं को अपने साथ जोड़ने का जो प्रयास है वो आप कर रहे हैं?
देखिए, Call For Youth In Politics एक राष्ट्रीय स्तर का प्रोग्राम है इंडियन यूथ कांग्रेस का, और इसमें हम प्लेटफॉर्म देना चाहते हैं उन युवाओं को जो राजनीति में आना चाहते हैं। अक्सर ये एक ऐसी परसेप्शन बना दी जाती है कि राजनीति वो ही कर सकते हैं जिनका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड हो या उनका कोई रिश्तेदार बहुत बड़ा लीडर हो, लेकिन हमारी सोच और राहुल गांधी जी की सोच ऐसी नहीं है। हम चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो आम परिवारों से बिलोंग करते हैं वो यूथ कांग्रेस में आएँ। यही कारण है कि यूथ कांग्रेस एनएसयूआई में इंटरनल डेमोक्रेसी है, इंटरनल इलेक्शन है, और टाइम टाइम पे जो आम परिवार से जो युवा हैं, जो राजनीति में इच्छा रखते हैं, उनको मंच देने के लिए ऐसे प्रोग्राम्स यूथ कांग्रेस लॉन्च करती है और इसमें हमें बहुत से युवा नेता मिलते हैं और हमें पूरा विश्वास है कि आगे भी मिलते रहेंगे।
लेकिन कहीं ना कहीं इस बात को भी आप नहीं भूल सकते कि कांग्रेस पार्टी लगातार अपना जनाधार खोती हुई नजर आ रही है। क्या आपको लग रहा है कि इस प्रोग्राम के माध्यम से युवा आपके साथ ज़्यादा जुड़ेगा और कांग्रेस पार्टी एक बार फिर से कम बैक कर पाएगी?
देखिए, मैं, मुझे लगता है आप डीडीसी इलेक्शन के हवाले से बात कर रहे हो, तो ये सच है। एक युवा नेता होने के नाते मैं एक चीज़ को मानता हूँ कि इलेक्शन से पहले बीजेपी पे बहुत गुस्सा था Jammu Kashmir के लोगों पे और ख़ासकर जम्मू के लोगों पे, क्योंकि बहुत से मुद्दे थे। 4G का मुद्दा था, टोल प्लाजा का मुद्दा था, बिजली के निजीकरण, आजकल गाड़ियों की आरसी जो है वो नौ नौ परसेंट टैक्स पड़ रहा है। लेकिन ये गुस्सा वोटों, वोट्स में कन्वर्ट नहीं हुआ। इसको एज ए युवा नेता मैं मानता हूँ। उसमें कुछ कमियां हमारी भी रही होंगी, उसके चलते हम सब इसमें मंथन भी कर रहे हैं। अपनी कमियों को नहीं पहचानेंगे तो इम्प्रूव कैसे करेंगे और आगे कैसे बढ़ेंगे, ये मैं मानता हूँ। लेकिन इसमें कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं, बहुत बार कहा जाता है कि ऑपोजिशन अपना काम नहीं कर रही, ऐसा कोई मुद्दा नहीं जिस पे यूथ कांग्रेस सड़कों में नहीं आई हो। जो मैंने आपको गिना है, हर एक चीज़ में हम सड़कों में आए हैं। लेकिन ऐसी क्या चीज़ है जो बीजेपी को रोक रही है Jammu Kashmir में 4G देने से? आज आप हम बातचीत कर रहे हैं, आपका इतना इंपॉर्टेंट पोर्टल है, अगर ये 4G में आप इंटरव्यू ले रहे होते तो इसमें कोई शक नहीं था कि इसकी रीच बहुत ज़्यादा बढ़ जाती, लेकिन आज 2G के होने, होने के कारण इस ये भी एक सीमित लोगों तक रह जाएगा। तो क्या कारण है? सिक्योरिटी इशू तो है नहीं। अगर सिक्योरिटी इशू होता तो DDC election, BDC election, panchayat election शांतिपूर्वक हो गई। हमें भरोसा है अपनी देश की आर्मी के जवान पे जो हमारी सुरक्षा के लिए खड़ा है और हर एक बूथ में शांतिपूर्वक चुनाव हो गए हैं। तो सिक्योरिटी का कोई इशू नहीं है। इशू सिर्फ यही है कि बीजेपी चाहती है कि उसके जो काले कारनामे हैं, आप जैसे ईमानदार पत्रकार, ऑपोजिशन जो है वो ये चीज़ें उठाकर लोगों तक नहीं पहुंचाए, इसलिए 4G नहीं है। एक ये कारण है कि ऑपोजिशन की आवाज़ घोटने की कोशिश की जा रही है। और आपको ये भी बताना चाहूँगा कि अगर लोकसभा इलेक्शन में जो कांग्रेस का वोट परसेंटेज था जम्मू में खासकर, और डीडीसी की इलेक्शन में तो बहुत ज़्यादा उछाल है, बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट कांग्रेस ने की है। और बीजेपी अगर इसी घमंड में रही कि लास्ट में हिंदू मुसलमान करके और कुछ भी ऐसी चीज़ें करके और लोगों की बातों को इग्नोर करके और खासकर जम्मू वालों की की बातों को इग्नोर कर कर वो इलेक्शन जीते जाएंगे, तो ये उनका भ्रम है। आने वाली असेंबली इलेक्शन में मुंह तोड़ जवाब देगी जनता।
लेकिन कहीं ना कहीं इस बात से भी अब हम इनकार नहीं कर सकते या आप भी नहीं कर सकते कि गुपकार अलायंस का भी कांग्रेस पार्टी कहीं ना कहीं हिस्सा है, इसको लेकर क्या कहेंगे आप?
देखिए, गुपकार अलायंस हमारी राष्ट्रीय लीडरशिप ने यह साफ कर दिया था कि कांग्रेस गुपकार अलायंस के साथ नहीं है। कांग्रेस पिछले 1.5 साल से 3 मुद्दों के लिए लड़ाई लड़ रही है। एक, जो हमें डिग्रेड करके, हमारी बेइज्जती, पूरे Jammu Kashmir के लोगों की बेइज्जती करके हमें स्टेट का दर्जा छीन के हमें यूटी बना दिया गया। और दो चीज़ें, दो हक जो महाराजा हरि सिंह जी ने 1927 में हमें दिए थे कि जो ज़मीनें हैं वो हमारी प्रोटेक्टेड रहेंगी, सुरक्षित रहेंगी, और दूसरा जो सरकारी नौकरियां हैं वो यहाँ के लोकल यूथ के लिए रिजर्व रहेगा। ये छीन कर बीजेपी ने Jammu Kashmir के लोगों के साथ धोखा किया है। ये जो बात करते हैं कि पूरे देश में कानून होना चाहिए, उसका खिलवाड़ ये खुद ही करते हैं। मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान जी ने लॉ ले आए कि गवर्नमेंट नौकरियां मध्य प्रदेश के युवाओं के लिए रिजर्व होंगी। हरियाणा में उन्होंने ये लॉ लाया। तो Jammu Kashmir में जब हमारे महाराजा हरि सिंह जी जो इतने विजनरी महाराजा थे, 1927 का ये लॉ उन्होंने हमारी तरक्की के लिए लाया था, तो जो धोखा बीजेपी ने Jammu Kashmir के लोगों के साथ किया है, इसका जवाब और आने वाली इलेक्शन में इनको जरूर मिलेगा।
लेकिन क्या आपको लगता है कि जिस तरह से युवाओं ने कांग्रेस पार्टी को रिजेक्ट किया, लेकिन अब इस प्रोग्राम के माध्यम से युवा आपके साथ बढ़ चढ़कर जुड़ेंगे और कांग्रेस पार्टी एक बार फिर से कम बैक करेगी? और
देखिए, युवाओं ने जम्मू में इस डीडीसी इलेक्शन में लोकसभा के कंपैरेटिवली ज़्यादा वोट कांग्रेस को डाला है, लेकिन बहुत काम करने की हमें ज़रूरत है। इसमें मैं ये नहीं बैठ सकता कि हमारा वोट परसेंटेज बढ़ा है तो काफ़ी हो गया, नहीं, हमें हमारी कमियां रही हैं। 2G भी एक कारण रहा है, लेकिन मैं आपके माध्यम से ये बीजेपी को बताना चाहता हूं, आप 4G नहीं देना चाहते मत दीजिए, आप 2G भी छीन लीजिए अगर आप छीनना चाहते हो। हम लोगों के घर घर तक अब जाएंगे। हम समझ चुके हैं आपने हमारी आज़ादी छीन ली है। पूरे देश भर में युवा हाई स्पीड कनेक्टिविटी के साथ घूम सकता है। हमें फोन आते हैं कुछ जो स्टूडेंट्स, हमारी बहनें, हमारे भाई जो यूपीएससी की तैयारी दिल्ली कर रहे थे, कोविड के चलते घर आ गए, और वो बोलते हैं भैया हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, कोलीग स्टूडेंट्स जो हैं, जो केरला हरियाणा से थे, वो ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं, हम नहीं कर पाते क्योंकि 2G है। तो मैं आप ये पूछना चाहता हूँ, जो बीजेपी का नेता यहाँ बोलता है चिंता नहीं करनी, चिंता नहीं करनी, जब पढ़ाई हमारे यहाँ के प्रदेश के बच्चों को अच्छी नहीं मिल रही, जब उनका मेरिट अच्छा नहीं आएगा तो उनके भविष्य की चिंता कौन करेगा? रविंद्र रैना करेगा? उनको Jammu Kashmir के यूथ का भविष्य अंधकार में डाल के ये सोचते हैं कि सत्ता में आ जाएंगे, ऐसा होने वाला नहीं है।
चलिए, बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ कांग्रेस पार्टी के नेता उदय चिब जी, और लगातार एक बार फिर से हमला इन्होंने भारतीय जनता पार्टी पर किया है कि जो कहीं ना कहीं भ्रमित किया जा रहा है लोगों को, और जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी अपने कार्य करती हुई नजर आ रही है, वो कहीं ना कहीं लोगों को गुमराह किया जा रहा है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। लेकिन जो प्रोग्राम कांग्रेस पार्टी ने लॉन्च किया है, जिसको लेकर युवाओं को कांग्रेस पार्टी अपने साथ जोड़ना चाहती है, राजनीति में लाना चाहती है, लेकिन युवाओं ने पहले ही कांग्रेस पार्टी को रिजेक्ट किया था। लेकिन इस प्रोग्राम के माध्यम से देखना यह है कि किस तरह से युवा इन कांग्रेस पार्टी के साथ जुड़ता है और क्या वाकई में कांग्रेस पार्टी आने वाले दिनों में कम बैक करेगी। लेकिन मुद्दे जो लेकर आगे बढ़ रही है कांग्रेस पार्टी, जिसमें फोर जी को लेकर लगातार बात की जा रही है कि फोर जी Jammu Kashmir से जो है वो हटा दिया गया, टू जी पर यहाँ पर काम किए जा रहे हैं, लेकिन टू जी पर ऑनलाइन अगर स्टडी की बात करें तो वो नहीं हो पा रही है। यानी अधिकार जो है वो Jammu Kashmir के लोगों के छीन लिए हैं भारतीय जनता पार्टी पार्टी ने, इस तरह के आरोप लगाए जा रहे हैं। लेकिन देखना यह है कि इस प्रोग्राम के माध्यम से कांग्रेस पार्टी कितना अच्छा कमबैक करती है और किस तरह से युवाओं को इस प्रोग्राम के माध्यम से अपनी पार्टी के साथ जोड़ती है। फिलहाल के लिए ऋषि खजूरिया, JK Media के लिए।
यूथ कांग्रेस जिंदाबाद, यूथ कांग्रेस जिंदाबाद, राहुल गांधी जिंदाबाद, राहुल गांधी जिंदाबाद।